नमस्कार, स्वागत है आपका हिंद भारत में और मैं हूं आपके साथ अक्षरा आर्या। Mathura में भाजपा और रालोद प्रत्याशी के बीच होगी सीधी टक्कर। जिला पंचायत अध्यक्ष पद के लिए नामांकन वापस लेने का मंगलवार को आखिरी दिन था। Mathura में अंत समय तक भाजपा और रालोद की ओर से किसी ने नामांकन वापस नहीं लिया। Mathura में जिला पंचायत अध्यक्ष पद के चुनाव में भाजपा प्रत्याशी Kisan Singh Chaudhary और रालोद के राजेंद्र सिकरवार में सीधी टक्कर होगी। हालांकि भाजपा को एक निर्दलीय प्रत्याशी का खुलकर समर्थन मिल गया है। अब भाजपा का संख्या बल 9 पर पहुंच गई है। सिटी मजिस्ट्रेट, अ, जवाहर श्रीवास्तव ने बताया कि किसी भी प्रत्याशी द्वारा नाम वापस नहीं लिया गया है। जिला पंचायत सदस्यों का साथ पाने के लिए भाजपा प्रत्याशी ने सत्ता का पासा फेंकना शुरू कर दिया है। सत्ता के दम का सामना रालोद को करना पड़ेगा। इधर बसपा आला कमान के रुझान में भी भाजपा अति विश्वास से भरी है। जिला पंचायत अध्यक्ष पद पर भाजपा की ओर से Kisan Singh Chaudhary को एक निर्दलीय जिला पंचायत सदस्य देववती का समर्थन मिल चुका है। भाजपा प्रत्याशी ने निर्दलीय पंचायत सदस्य को ही अपना प्रस्तावक बनाया है। इसके साथ ही 8 पर अटकी भाजपा के पास 9 जिला पंचायत सदस्य हो गए हैं। बसपा सुप्रीमो मायावती द्वारा अपना कोई भी उम्मीदवार न उतारे जाने से भी भाजपा में हर्ष है। भाजपा का मानना है कि बसपा की सपा और रालोद के साथ राजनीतिक प्रतिद्वंदिता, इसके चलते उसे फायदा मिलेगा। हालांकि हाईकमान की ओर से अभी यह नहीं कहा गया है कि किस पार्टी का समर्थन करना है। फिलहाल इस खबर पर इतना ही। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, आप देखते रहिए Hindbharat.